जय हिंद दोस्तों, लो हो गई शुरुआत, सभी को इंतजार था क्या Direct JCO फौज में भर्ती होंगे। हाँ जी दोस्तों, आज एक इंस्ट्रक्शन आपके सामने शेयर कर रहा हूं। वो पहले Navy ने शुरुआत कर दी है कि आखिर Navy के अंदर जिनको बोलते हैं आप सीपीओ, चीफ पेटी अफसर, चीफ पेटी अफसर से इसकी शुरुआत हो गई है। और इनका क्या होगा एजुकेशन क्राइटेरिया, क्या होगा इनका सिलेक्शन प्रोसीजर, क्या होगा इनका फिजिकल क्राइटेरिया, किस तरह होगी इनकी ट्रेनिंग, किस तरह होगी इनकी सैलरी, इसके बाद क्या वो Direct अधिकारी बन सकते हैं, सारी चीज आपको 14 पेज का एक जनरल इंस्ट्रक्शन है और, और ये लेटर है, मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं दोस्तों। थोड़ा सा आप जो भी पेरेंट्स हैं और गार्जियंस हैं वो ध्यान से सुनें और इसको मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जरूर बहुत सारे बच्चे इस बेरोजगारी के दौर में घूम रहे हैं और बहुत सारे इंटेलिजेंट बच्चे हैं जिनके लिए अपॉर्चुनिटी है, ये सत्य कह रहा हूं। और आपके सामने integrated headquarter of ministry of defence navy directorate of personnel New Delhi 23 जून, उन्होंने हर जगह इसको आ, किया है लेटर को। Proposal for recruitment of direct entry chief petty officer direct CPO, और उन्होंने दिया है विद इन क्या इसका एम है, क्या इसकी सारी चीजें हैं। जरा वीडियो सो 5 से 7 मिनट का हो सकता है, धैर्य रखें और ध्यान से सुनें, आपके साथ मैं शेयर भी करूंगा। सबसे पहले उन्होंने एम बताया, उन्होंने बोला जैसे अग्निपथ स्कीम हुई है तो इसमें अब जेसीओ के लिए बड़ा लंबा टाइम लगेगा और बहुत सारी शॉर्टेज है, और इसके लिए हमने ये scheme direct entry CPO has been deliberated and is being considered. Salient aspect of the scheme are enumerated of succeeding paragraph. क्या क्या चीजें हैं, board conduct of the scheme, recruitment of unmarried candidate in the rank of CPO will be undertaken direct CPO scheme. The entry is to be undertaken against the existing vacancy in the rank of CPO. Total of 300 candidate are envisaged of induct 1 year of 2 batches. एक साल में उन्होंने 300 Direct JCO बनाने, दो बैचेस में बनाने, और उन्होंने इनका अपना मकसद बता दिया कि बहुत सारी डिफिशियंसी है। और उन्होंने बताया है कि इसमें क्या मेल और फीमेल्स भी हैं। उन्होंने कहा under the scheme recruitment direct CPOs would be undertaken for male as well as female candidate. The ratio of vacancy for female candidate would be limited up to 20%। जितनी वैकेंसी 20% लड़कियों के लिए होंगे। Enrolment of direct CPO will be required to serve Indian Navy for 20 years, 20 साल तक इनकी सर्विस है कम से कम, इसमें पूरा लिखा है। और उनका उन्होंने लिखा है the salary will be considered Promotion M C P O two और M C P O one rank as per service led Q Rs उन्होंने बोला है। और M C P O master chief petty अफसर वन यानी नायब सूबेदार, मास्टर चीफ अफसर यानी सूबेदार तक ये जा सकते हैं। यानी इस तरह आप समझ, समझ लिया होगा आपने। अब एंट्री क्या है इसकी, रिक्रूटमेंट किस तरह होगा Direct CPO का। Graduate including BTech B in stream with compulsory math and physics ten plus two, यानी आपका टेंथ में टेन प्लस टू होना चाहिए और ग्रेजुएट, ग्रेजुएट हैं तो आपका बीटेक बी चलेगा। Only service stream eligible for electrical engineering, whole stream, aviation, technical, जो कि उनका ट्रेड्स होंगे। ग्रेजुएशन यदि ग्रेजुएट बी फार्मा, बीएससी नर्सिंग है तो आपको मेडिकल लाइन में आप Direct जा सकते हो सीपीओ दोस्त। Eligibility criteria, the eligibility criteria for direct chief petty officer shall be as follow. Marital status, only unmarried male और female candidate are permitted to apply and join. आप समझ सकते हो, यानी आप शादीशुदा नहीं हो सकते। Age, candidate are to be between 20 to 24 year, should not be less than 20 and not more than 24, यानी 20 से कम नहीं, 24 से ज्यादा नहीं। एजुकेशनल आपको बता दिया कि qualified of graduation, graduation marks कितने चाहिए, minimum 60% marks in aggregate for equivalent CGPA from a university incorporate by act of central state list. बता दिया आपको सीधी सीधी instruction. Direct CPO medical stream के लिए हैव क्वालिफाइड बीएससी, वो भी 60% है। रिक्रूटमेंट प्रोसीजर क्या होगा सबसे पहले, अब ये सारी चीजें मिल गई, अब आपका प्रोसीजर है अप्लाई कैसे करना है। स्टेज 1 में will involve short list of candidate based on marks obtain the final year of graduation conduct of plan. इन्होंने दिया है सारी चीजें, एक एक करके आपके साथ शेयर कर रहा हूं। कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, उन्होंने बोला एक कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसमें से शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, ठीक है, सबसे पहले, और उसकी ऑनलाइन कब है, डेट है, वो भी आप देख लेना। स्टेज 2 में आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट पीएफटी होगा, रिटन एग्जामिनेशन होगा, फिर स्क्रीनिंग टेस्ट होगा और मेडिकल होगा। स्टेज 2 में आप समझ सकते हो फिजिकल और आपका रिटन और आपका मेडिकल सब होगा। अब फिजिकल फिटनेस उसमें अब और स्क्रीनिंग भी होगा, उसमें आपने एग्जामिनेशन, स्क्रीनिंग टेस्ट, उसमें psychological general aptitude test including group discussion, यानी एक अफसर की तरह बिल्कुल टेस्ट होगा। रिक्रूटमेंट मेडिकल एंड इंडक्शन, उसका मेडिकल किस तरह होगा वो सारी दिया है, ठीक है दोस्तों। और फिजिकल में इन्होंने दिया है यदि मेल है तो आपका 1.6 किलोमीटर रन 6 मिनट 30 सेकंड समय है इसका, और फीमेल्स के लिए 8 मिनट है। और आपका उठक बैठक है 20 लगानी है, बाकी पुशअप 12 है, सिंपल है फिजिकल टेस्ट।
उसके बाद मेडिकल स्टैंडर्ड, आपका मेडिकल सभी चीज़ें टेस्ट होंगी। फिर आपकी हाइट वेट का इसमें दिया है, reflection medical documents, benefit for NCC candidate. हाँ जी, यदि आपके पास NCC A B C certificate shall be eligible for benefit, और उसमें उसके लिए भी बेनिफिट दिया गया है दोस्तों। बिल्कुल आप कोई चीज़ है मैं पीडीएफ शेयर करूंगा। प्रोविजनल ऑर्डर ले डाउन ये दिया है, एनरोलमेंट किस तरह होगा, डेट ऑफ एनरोलमेंट क्या किस तरह होगी, एंगेजमेंट पीरियड क्या होगा, ट्रेनिंग मेथोडोलॉजी क्या होगी, ब्रांच एलोकेशन आपको कैसे होगा, ट्रेनिंग पैटर्न क्या होगा, प्रोफेशनल ट्रेनिंग होगी, कंपिटेंसी आपकी ट्रेनिंग होगी, जो आपका ट्रेड है उस तरह की ट्रेनिंग होगी, सारी चीज़ इसमें दिया हुआ है। और उसका ट्रेनिंग का ड्यूरेशन 16 वीक होगा, फिर समुद्र में 2 वीक का होगा, प्रोफेशनल ट्रेनिंग फिर आपकी 52 से 64 वीक्स होगी। ये सारी चीज़ें करीब 94 वीक का आपका ट्रेनिंग होगा, एक्सक्लूडिंग लीव्स। लीडर, फिर बहुत सारे course, leadership course, management course, discharge क्या क्या तरीका होगा आप ना छोड़ना चाहते हो, यानी रेलीगेशन ऑफ विड्रा क्राइटेरिया, आप किसी चीज़ में टेस्ट में फेल हो जाते हो तो आपको किस तरह बाहर निकाला जा सकता है, लॉस ऑफ ट्रेनिंग टाइम क्या है, डिसिप्लिनरी ग्राउंड क्या है, मेडिकल रिस्ट्रिक्शंस आपके लिए क्या है, सारी चीज़ें दिया है। और कंडीशन ऑफ सर्विस के अंदर सारी चीज़ दिया है। और मैं आपको बताऊंगा इसमें अधिकारी कैसे बन सकते हैं, uniform, discipline, marriage, probationary period क्या होगा, एग्जिट पॉलिसी क्या होगा, लीव क्या होगा, हर एक के बारे में एक एक चीज दिया है। अब मैं सिलेक्शन प्रोसीजर फॉर अफसर रैंक के बारे में बात करूंगा सीधा, क्योंकि बहुत सारी चीजें आप पढ़ सकते हो। बिल्कुल उन्होंने कहा है the selection of officer will be applicable only those direct CPO seller who has been promoted to MCPO 1 should be have rendered at least 2 year in the rank. एक इसमें आप सर्विस 2 साल कर लेते हो तो आप डायरेक्ट अफसर के पूरे चांस हैं। उसमें मेडिकल क्राइटेरिया, आपका करेक्टर वेरी गुड होना चाहिए, डिसिप्लिन होना चाहिए, सिलेक्शन प्रोसीजर सेम जैसे ही एक अफसर के लिए होता है। प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग बोर्ड उन्होंने बोला एसएसबी होगा, एसएसबी के अंदर सारी चीज़ें इसके अंदर होंगी और आपका पेमेंट वगैरह इसमें सारी जानकारी दे रखी है। और इसकी ऑनलाइन साइट अभी पाँच, आई थिंक 5 जुलाई से है और आगे है। बाकी इन्फॉर्मेशन आप मुझे व्हाट्सएप पे कोई सवाल पूछ सकते हो तो मैं आपका जरूर जवाब दूंगा। तो दोस्तों ये आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, जरूर जिसके बच्चे हैं, जरूर जो लोग फौज से जुड़ना चाहते हैं, Navy बहुत अच्छी स्ट्रीम है और इसके अंदर आपकी पूरी सैलरी है, सारी सुविधा है, अधिकारी बनने का मौका है, जरूर इसका फायदा उठाइए। धन्यवाद।